नमस्कार, मैं कशिश और स्वागत है आपका next nine news में। कांग्रेस नेता और तिरुवनंतपुरम सांसद shashitharur ने राजस्थान के मुख्यमंत्री ashok gehlot को नसीहत दी है। उन्होंने कहा कि मुख्यमंत्री गहलोत को अपने सहयोगियों के बारे में सोच समझकर ही बात करनी चाहिए। कांग्रेस के दिग्गज नेता shashitharur यहां पर जयपुर लिटरेचर फेस्टिवल में मीडिया से बातचीत करते हुए नजर आए। थरूर ने यहां पर गहलोत के sachin pilot को देशद्रोही, निकम्मा, नाकारा और कोरोना कहने पर सवाल पूछा था। थरूर ने कहा कि जब हम अपने साथियों के बारे में बात कर रहे हो तो हमें सोच समझ कर बोलना चाहिए। मैंने अपने विरोधियों के लिए भी ऐसे शब्दों का इस्तेमाल नहीं किया। मैं चौदह साल से राजनीति में हूँ, लेकिन मैंने किसी के बारे में कुछ भी ऐसा नहीं कहा। मैं अपने बारे में नहीं सुन सकता तो किसी और के बारे में क्या ही कहूँ। यही बात पायलट ने भी कही थी। अब मैं राजनीति में कीचड़ कुश्ती नहीं करना चाहता। कांग्रेस सांसद ने कहा कि मैं अपने साथियों से अनुरोध करता हूं कि अपने ही भाई बहनों के बारे में इस तरह के शब्दों का प्रयोग नहीं करना चाहिए और हमें अपने मतभेदों को दूर करने का प्रयास करना चाहिए। लोगों के अलग अलग विचार हो सकते हैं, लेकिन उन्हें व्यक्त करने के अन्य तरीके भी हैं। हमें पार्टी में एक दूसरे के लिए प्यार होना चाहिए। बता दें कि पिछले साल नवंबर में गहलोत ने राजस्थान सरकार को गिराने की कोशिश में विद्रोह करने के लिए पायलट को गद्दार, देशद्रोही कहा था। चार नवंबर को गहलोत ने कहा था कि sachin pilot को मुख्यमंत्री नहीं बनाया जा सकता और साथ ही साथ यहां पर गहलोत ने बयान पर sachin pilot ने भी पलटवार किया था। उन्होंने ashok gehlot को बचकाने बयान से बचने की सलाह दी थी। बयानबाजी के बाद पायलट और गहलोत उनतीस नवंबर को जयपुर में कांग्रेस की बैठक के दौरान साथ नजर भी आए थे, लेकिन एक दूसरे से बातचीत करते हुए नजर नहीं आए। अब देखा जाए यहाँ पर shashitharur ने यहाँ पर कहीं ना कहीं पायलट का साथ दिया। अब साथ ही साथ ये भी देखा जा रहा है कि ऐसे बहुत सारे नेता हैं जो पायलट को सीएम बनाने के लिए लगातार यहाँ पर अपने बयानबाजी करते हुए नजर आ रहे हैं। तो क्या माना जाए कि यहाँ पर थरूर है और थरूर के ऐसे समर्थक हैं जो यहाँ पर कहीं ना कहीं गहलोत पर भारी पड़ते नजर आ सकते हैं। इस पर राय जरूर दें और बाकी ऐसी खबरों के लिए देखते रहिए next nine news.